दिल्ली टेस्ट के तीसरे दिन जब सुबह भारतीय फैंस उठे होंगे, उन्होंने टीवी ट्यून किया होगा तो यह सोच कर किया होगा कि अभी क्या स्थिति है, क्योंकि दूसरे दिन की शाम तक ऑस्ट्रेलियाई टीम थोड़ा आगे थी, लेकिन पहले ही घंटे में अश्विन और जाडेजा के स्पिन ट्विंस ने कर दिया कमाल। स्वागत है आपका ESPNcricinfo match day Hindi में और हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं पूर्व भारतीय टेस्ट क्रिकेटर आकाश चोपड़ा। आकाश, बहुत बहुत स्वागत आपका और मुबारकबाद टीम इंडिया की जीत के लिए।
हाँ धन्यवाद जी, मुबारकबाद आपको भी, क्योंकि वैसे तो कह रहे हैं कि सिर्फ ये टेस्ट मैच जीते हैं, अगर आप मेरी माने तो ये तो श्रृंखला ही जीत गए हैं। अब यहाँ से ऑस्ट्रेलिया की वापसी, सीरीज को बराबरी करना संभव नहीं है।
बिल्कुल आकाश, काफी मुश्किल, लेकिन जितना आसान ये कागज पर दिख रहा है, छह विकेट से हराया, 113 पर ऑस्ट्रेलिया को ऑल आउट कर दिया और दो शून्य से आगे हो गए, लेकिन क्या सही मायनों में ऐसा सोचा था किसी ने कि पहले घंटे जाडेजा की वो कमाल की स्पिन गेंदबाजी, अश्विन का साथ और पूरी ऑस्ट्रेलियाई टीम 19.1 ओवर में बावन रन पर नौ विकेट गंवा देती है, क्या यही मैच घूम गया?
वन हंड्रेड परसेंट घूम गया, क्योंकि ऑनेस्टली स्पीकिंग ये बिल्कुल नहीं सोचा था कि ऐसे करके ताश के पत्तों का घर होगा, ये नहीं सोचा था। जब कल शाम को देखा था तो लग रहा था कि ये एक अच्छी ये फाउंडेशन तैयार की गई है, इसके ऊपर एक अच्छी सी इमारत बनाई जाएगी, वो सीमेंट और सरिया मिलाकर किसी तरीके से जोड़कर, पर बाद में तो एक हल्का सा झोंका ही आया, मैं तो कहूंगा आंधी भी नहीं थी, क्योंकि जब तीसरे दिन का खेल या कोई भी नया दिन का खेल शुरू होता है तो आपके पास एक रोलर की ऑप्शन रहती है और हर टीम उसका इस्तेमाल करती है, और उसके बाद पहले 40-45 मिनट पिच अच्छा खेलती है, वो सेटल हो जाती है, उसके बाद फिर दोबारा घूमना शुरू करती है। यहाँ तो पहले 45 मिनट में ही वो ऑस्ट्रेलिया पूरी की पूरी घूम गई और जिस तरीके की शॉट्स मारी, जो शॉट सिलेक्शन था सईद, उसने मुझे भी थोड़ा हैरान किया, सामने वाली टीम को बहुत परेशान किया और वो काम तमाम किया, क्योंकि इतने स्वीप तो मतलब स्वच्छ भारत अभियान में भी आपको देखने को नहीं मिलते।
आकाश, बिल्कुल मैं वहीं पर आ रहा था जहां पर आप आए और बतौर बल्लेबाज आपसे मैं यह सवाल करना चाह रहा था, क्योंकि अगर आप देखें TravisHead और लाबुशेन को छोड़ दें तो उसके अलावा ऑस्ट्रेलियाई ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों का क्रम स्टीव स्मिथ नौ, दो रैनशॉ, हैंड्सकॉम ने स्कोरर को जहमत भी नहीं उठाने दी, एलेक्स केरी सात, पैट कमिंस शून्य, छह खिलाड़ी जिसका जिक्र आपने किया कि वो स्वीप या रिवर्स स्वीप खेलने के लिए गए और आउट हुए। तो क्या ये स्पिन का एक खौफ था उनके जहन में, या वो एक प्लानिंग ही थी कि भाई गेंद कहां कहीं भी रहे, स्वीप करने की हो या ना हो, मैं तो जाऊंगा और स्वीप करूंगा, जिसको आप हमेशा बोलते हैं स्वच्छ भारत अभियान करूंगा?
हाँ, मतलब आवश्यकता तो नहीं थी, मतलब हमें तो वैसे भी ऑस्ट्रेलियन ब्रांड एम्बेसडर्स बिल्कुल नहीं चाहिए। और, और स्पिन खेलने का एक तरीका रहता है, जब ओवरसीज टीम आती है तो बहुत बार सोचती है सिर्फ स्वीप मारेंगे तो चलेगा, पर अगर आप पिछले 20 साल से भारतीय cricket का इतिहास उठाकर देखिए तो सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़, वीवीएस लक्ष्मण, वीरेंद्र सहवाग, विराट कोहली, रोहित शर्मा, चेतेश्वर पुजारा, आई मीन अजिंक्य रहाणे, आप जो भी रन स्कोरर्स आप पाएँगे उनमें से कोई भी स्वीप अच्छा नहीं खेलता। सिर्फ रोहित शर्मा है जो थोड़ा सा बेहतर स्वीप खेलते हैं, वीवीएस लक्ष्मण तो स्वीप खेलते ही नहीं थे, मतलब उनको स्वीप मारते ही नहीं थे, तो उसके बावजूद रन बनाते थे। तो विराट कोहली भी स्वीप नहीं मारते, आ, मतलब हजारों रन बनाए हैं। पुजारा को आपने कब देखा स्वीप मारते हुए? तो स्वीप एकमात्र अगर आपके पास विकल्प बन जाए तो फिर सूनर और लेटर, फिर कहानी ये नहीं कि क्या आप आउट होंगे, ये होता है कि कब आप आउट होंगे, अभी होंगे या थोड़ी देर के बाद होंगे। और वह, वही हाल हुआ, क्योंकि सूरत हाल ऐसा था कि अगर आप एक बार भी कदमों का इस्तेमाल ना करें, आपको अपने डिफेंस पे उतना विश्वास नहीं है, और आप सिर्फ अगर स्वीप सोच कर आए हैं तो फिर स्वीप शब्द में एक्चुअली अंग्रेजी का शब्द होता है स्वीप, उसके स हटा दो तो वीप आता है उसके बाद, वीप का अर्थ होता है रोना, तो फिर वो थोड़ा सा आप उसके पात्र बन जाते हैं अगर आप सिर्फ स्वीप सोच के आएँगे तो, खासतौर से जड्डू और अश्विन के सामने कौन मारता है इनको स्वीप यार।
बिल्कुल बिल्कुल आकाश, और अगर इसी जड्डू और अश्विन की हम बात करें तो क्या जो हम लगातार बात कर रहे हैं ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों के खराब शॉट सिलेक्शन की, स्वीप की आपने बात की, लेकिन क्या सिर्फ यही कारण है या फिर मजबूर भी किया रविंद्र जाडेजा ने अपनी फ्लाइट में वो तेज वाली गेंद तेज लाए और पट से कभी अंदर लाया और बाहर निकाला, अश्विन का वेरिएशन, क्या पूरे तरीके से इन खिलाड़ियों ने भी, इन दोनों गेंदबाजों ने खास तौर से खेला ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों के साथ?
देखिए, गेंदबाजी तो अच्छी की है लेकिन कुछ अलग तो नहीं किया है। ये नागपुर में भी वैसी कर रहे थे, ये पहली इनिंग्स में भी यही कर रहे थे, ये दूसरी इनिंग में भी उन्होंने वैसा ही किया है। क्वालिटी बॉलिंग है ये। अश्विन पे तो मुझे कई बार थोड़ा सा वो होता है कि तरस सा आता है कि गेंदबाजी अच्छी कर रहे होते हैं पर जड्डू उनसे पहले विकेटें साफ कर जाते हैं। तो जाडेजा की जो पेस है, जो उनकी जो जगह जहाँ गेंद डालते हैं, वो ऑन अ टर्निंग पिच जिस तरीके की सरफेसेस है, इन पे बैटिंग करने के लिए आपको स्किल भी चाहिए, बहादुरी भी चाहिए और थोड़ा सा लक भी चाहिए। तो जाडेजा तो पहली इनिंग में तीन, दूसरी में सात, दस विकेटें, दसा खोल रहे हैं आजकल, वो अलग काम कर रहे हैं। और तारीफ योग्य तो भारतीय दोनों स्पिनर्स हैं, इसमें डाउट तो नहीं है बिल्कुल भी।
बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है जिस तरीके से उन्होंने गेंदबाजी की, और कोई पहली बार हम देख भी नहीं रहे। आकाश, सही कहा आपने, ये इनके लिए ऐसा लगता है ब्रेड एंड बटर है, जब भी आएँगे और विकेट लेते हुए चले जाएँगे। लेकिन आपसे एक थोड़ा सा मैं सवाल मैं जानना चाहूँगा कि क्या आज का वो पहला सत्र जहाँ पर बावन रन पर नौ विकेट ऑस्ट्रेलिया ने गंवाया, वो उनको भारी पड़ गया, या AxarPatel और अश्विन की 114 रनों की साझेदारी, वही 114 रन और बढ़त 114 की ऑस्ट्रेलिया की एग्जैक्टली भी?
uh, मेरे विचार में जो एक्चुअली मेरे विचार में नहीं, एक्चुअली हमारी ह्यूमन टेंडेंसी होती है, जो चीज आखिरी रहती है वो सबसे ज्यादा याद रहती है। uh, लेकिन और खासतौर से इतनी एक्स्ट्राऑर्डिनरी हो तो फिर तो बहुत ही याद रहती है। पर अगर वो 114 रन की साझेदारी ना होती, मान लीजिए 14 रन की होती, और 100 रन वहाँ हो गए, कल जो बासठ बने थे फिर वो बासठ नहीं बनते, फिर वो भी सत्तर अस्सी हो चुके होते minimum, maybe a little more, और 200 रन तो भारत चेज करते हुए मतलब हमें भी नानी याद आ जाती, क्योंकि बैटिंग जिस तरीके की हमारी भी चल रही है, लेट्स बी वेरी ऑनेस्ट, कि बहुत अच्छा तो हम भी नहीं खेल रहे हैं। 114 रन भी चेज किए तो चार तो हमारे फिर आउट हो गए थे। पिछली बार भी मतलब आप वो पहले मैच किससे लेकर अभी तक टॉप ऑर्डर ने रन तो उतना बड़ा योगदान नहीं दिया है, तो कहीं अगर वो 200 रन बन जाते तो फिर फिर ये नहीं हो पाता जो अभी हमने देखा है। तो AxarPatel की पारी, वो साझेदारी, I think that was the turning point.
बिल्कुल, और आगे चलते हैं आकाश, और थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप टेबल पे जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ देखिए ज्यादा डिफरेंस नहीं रह गया, छियासठ दशमलव छह सात प्रतिशत के साथ ऑस्ट्रेलिया नंबर वन जरूर है, लेकिन भारत चौसठ दशमलव शून्य छह के साथ दूसरे नंबर पर आ गया है। एक जो तब्दीली हुई वो ये हुई है कि साउथ अफ्रीका करीब करीब अब कंटेंशन से बाहर है, यानी अब लड़ाई ऑस्ट्रेलिया, भारत और श्रीलंका की हो गई है। लेकिन आकाश, जब यह सीरीज शुरू हो रही थी तो ऑस्ट्रेलिया को सिर्फ एक मैच जीतना था और वो फाइनल का जो टिकट होता है वो उनको मिल जाता। भारत को तीन जीतना था, लेकिन अब देखिए दो टेस्ट मैच के बाद यह भी काफी रोमांच हो चुका है। यहां पर भी दो टेस्ट मैच बाकी हैं, एक भारत को जीतना है, एक ऑस्ट्रेलिया को जीतना है फाइनल में जाने के लिए।
देखिए दोनों फाइनल में पहुंच जाएंगे। अभी दो टेस्ट मैचेस बचे हैं, पर एक तो पहली बात दो में से शायद दो भारत जीत जाएगा, वरना एक तो आप गारंटी ले लो पक्का जीत जाएगा। तो अगर तीन जीत गए तो हम क्वालिफाई। अब अगर ऑस्ट्रेलिया मान लो चार शून्य से ही हार जाता है तो फिर सडनली वो श्रीलंका की तरफ देखेगा, पर श्रीलंका को भी तो जीतना पड़ेगा और उनके घर के मैचेस नहीं है, न्यूजीलैंड में मैचेस हैं। न्यूजीलैंड अभी इंग्लैंड से हार गई है, अभी ढाई दिन में मैच वो भी हार गए हैं अपने घर पर, पर न्यूजीलैंड श्रीलंका से इतनी आसानी से हारने वाला नहीं है। तो मुझे तो अभी भी लग रहा है ओवल में जब मुकाबला होगा तो वो india और ऑस्ट्रेलिया का ही होगा।
चलिए, भारतीय फैंस भी कुछ ऐसा ही सोच रहे होंगे, देख रहे होंगे और फिलहाल वो खुशी मना रहे होंगे कि दो दिन एक्स्ट्रा भी मिल गए आराम करने का, हमें भी, आकाश भाई को भी और तमाम लोगों को भी। और साथ ही साथ अब एक अगला जो टेस्ट मैच है एक मार्च से पहले एक बड़ा विश्राम ऑस्ट्रेलिया के लिए भी, थोड़ा सा उनको भी राहत का सबब होगा। बहुत बहुत शुक्रिया आकाश हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत करने के लिए, आपके सटीक एनालिसिस के लिए इस टेस्ट मैच के दौरान। फिर होगी आपसे मुलाकात। आप देख रहे थे ESPNcricinfo Match Day Hindi.